जय महाकाली मित्रों। मित्रों, कई व्यक्तियों का प्रश्न था कि गुरुजी नवरात्रि के लिए कुछ ऐसा विधान बताइए जिससे कि हमें ज़्यादा तप भी ना करना पड़े, ज़्यादा जप भी ना करना पड़े और माता रानी हम पर प्रसन्न हो जाए, हमसे खुश हो जाए माता रानी। व्यक्तियों के ऐसे ऐसे प्रश्न थे व्हाट्सएप पर और पर्सनली भी किसी ने पूछा था कि गुरुजी कुछ सरल विधान बता दीजिए माता रानी का जो हम नवरात्रि में कर सकें, जो तीन तारीख से शुरू होने वाली है। देखो, वैसे तो माता रानी आपके श्रद्धा विश्वास से ही प्रसन्न होती है। लौंग बतासे पे भी मान जाती है, उसे लौंग बतासा भी नहीं चाहिए, आपकी श्रद्धा विश्वास ही चाहिए। लेकिन अगर आप पूर्ण विधि से नहीं कर सकते तो माता रानी को सच्चे दिल से पुकारेंगे तो वो उसी वेग से आएगी जिस वेग से साधकों के पास आती है, जिस वेग से तांत्रिक भक्तों के पास आती है। अगर आप अपने घर में माता रानी की सेवा करते हैं, माता कहकर उसको बुलाते हो, तो वो आपके ऊपर अपनी ममता बरसाएगी ही बरसाएगी। शक्ति रूप में माता रानी को कभी मत बुलाना, तांत्रिक भगत बुलाते हैं शक्ति रूप में तो उनको पूर्ण रूप से विधान पता होते हैं जब भी बुलाते हैं। वो माँ कह के नहीं बुलाते, कोई कोई होता है माँ कह के बुलाता है, लेकिन कोई कोई होता है जो शक्ति रूप में माता रानी का ध्यान करता है तो उसको पूर्ण रूप से जानकारी होती है उसके गुरु द्वारा। लेकिन अगर आपको सरल विधि चाहिए तो मैं इस वीडियो में आपको पूर्ण रूप से सरल विधि बता दूंगा, जिसे करके आप माता रानी का आशीर्वाद पूर्ण रूप से प्राप्त कर सकते हो। और जो मैं विधान बताऊंगा अगर आप इसको कर लेते हो तो आपको माता रानी के दर्शन भी हो जाएंगे। नवरात्रि के अंदर अंदर ही माता रानी आपको आशीर्वाद देकर जाएगी। जिस भी इच्छा से आपको ये व्रत करने हैं वो इच्छा माता रानी के सामने पहले नवरात्रि को प्रकट कर देना है, बस वो इच्छा आपकी पूरी हो जाएगी, मतलब पूरी होनी ही है वो इच्छा जब आप इस विधान को कर लोगे। चलो विधि जान लेते हैं, करना क्या है आपको। वीडियो को लास्ट तक देखना ताकि आपको पूर्ण रूप से जानकारी हो और नवरात्रि में आप करने बैठोगे तो आपसे कोई भी गलती ना हो। इसीलिए हम आपको पहले बता रहे हैं कि वीडियो को पूरा देखना। कई व्यक्ति होते हैं वीडियो को पूरा देखते ही नहीं हैं और करने बैठ जाते हैं, फिर उनसे गलतियां होती हैं, फिर मैसेज आते हैं कि गुरुजी हमसे ये नहीं हुआ या हमारा ये काम नहीं बना। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना।
सर्वप्रथम आपको एक बाजू ओट चाहिए। बाजू ओट आपको पूर्व दिशा की तरफ मुख करके लगाना है। एक आसन ले लेना, उस पर बैठकर ऊनी आसन ले सकते हो, क्या कोई सा भी आसन चल जाएगा, लाल कलर का होना चाहिए। अगर आप माता दुर्गा की सेवा कर रहे हो तो लाल कलर का ले सकते हो, माता काली की कर रहे हो तो लाल और काला दोनों आसन ले सकते हो आप, दोनों में से कोई भी एक आसन ले सकते हो। पूर्व दिशा की तरफ अपना मुख करके एक बाजू ओट लगाना है। बाजू ओट पे लाल कपड़ा बिछाना है आपको। अगर आपके घर के मंदिर में माता काली की मूर्ति है, माता दुर्गा की मूर्ति है और वो उसका मुख जो है पूर्व दिशा की तरफ है तो आप अपने घर के मंदिर में ही कर सकते हो। और अगर आपके घर के मंदिर का मुख जो है पूर्व दिशा की तरफ नहीं है तो आपको अलग से बाजू ओट लगाना ही पड़ेगा। लाल कपड़ा बिछाने के बाद माता दुर्गा की उस पर फोटो या मूर्ति दोनों में से कोई एक स्थापित करें। और अगर आप माता काली की सेवा करना चाहते हैं तो माता काली की मूर्ति या फोटो स्थापित करें। काला या लाल कपड़ा दोनों में से कोई एक बिछा सकते हो। आसन भी काला या लाल कोई एक ले सकते हो अगर आप माता काली की सेवा करते हो तो। सर पे कपड़ा अवश्य ही होना चाहिए, इस बात का ध्यान देना आप विशेषकर, ठीक है ना। अगर आप सर पे कपड़ा नहीं रखते तो ऊर्जा हमारी सारी की सारी इंद्र देवता या तो भूत प्रेत चुरा लेते हैं, इसलिए सर पे कपड़ा और आसन बहुत ज़्यादा आवश्यक हो जाता है, ठीक है ना। माता रानी की जोत जलानी है देसी घी में दुर्गा माता की, उसमें दो लौंग डाल देना। मिट्टी का दीपक होगा तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है, लेकिन मिट्टी का नहीं है तो अखंड वाला भी ले सकते हो, कोई भी जोत ले सकते हो मतलब आप। माता काली की अगर जोत जलानी है तो सरसों के तेल में माता रानी की जोत जलेगी, उसमें दो लौंग डाल के माता रानी की जोत जला देनी है। इसके बाद माता रानी को तिलक करना है, अपने आप को तिलक करना है। भैरव बाबा के लिए आपको एक सुपारी लेनी है, उसको पूरा काजल से काला कर लेना है, काली ढेरी लगानी है उसी चौकी पर, काले तिल की, काले तिल की ढेरी लगानी है, उस पर उस सुपारी को स्थापित कर देना है भैरव बाबा के नाम से, और उनको तिलक करना है और अपने आप को तिलक करना है। इसके बाद माता काली को लाल या काली चुन्नी दें, या माता दुर्गा है तो उनको लाल चुन्नी दें। और आपको माता रानी का सोलह श्रृंगार देना है। पैकेट वाला नहीं होना चाहिए, खुला होना चाहिए। पैकेट वाले में कुछ भी नहीं होता, ध्यान रखना। खुला माता रानी का श्रृंगार ले आना सारा और माता रानी को अर्पण करें वो सारा का सारा, कि हे माता रानी मैं तेरे लिए ये श्रृंगार लेके आया हूँ, इसे स्वीकार करो। माता रानी के आगे रख देना है एक टोकरी में रख के। इसके बाद धूप दिखाएं माता रानी को या अगरबत्ती जलाएं। धूप या अगरबत्ती दोनों में से कोई एक जला सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है।
और एक माला इसके बाद श्री गणेश की करनी है, एक माला गुरु मंत्र की करनी है, एक माला ओम नमः शिवाय ओम की करनी है। इसके बाद हाथ में जल और अक्षत लेके संकल्प लेना है कि हे माता रानी, माता काली है तो माता काली के नाम से संकल्प लेना है, माता दुर्गा है तो माता दुर्गा के नाम से संकल्प लेना है कि हे माता रानी, मैं तेरे नौ व्रत रखने जा रही हूँ इस नवरात्रि में, मुझे सफलता का आशीर्वाद दो। और जो भी आपकी मनोकामना है वो बता देनी है। अगर निष्काम करते हो, बिना मनोकामना के करते हो तो और भी ज़्यादा अच्छी बात है, लेकिन अगर कोई मनोकामना है आपके मन में तो वो माता रानी को संकल्प के अंदर बता देनी है। और जल और अक्षत को ज़मीन पर छोड़ देना है। अपना नाम, पिता का नाम, गोत्र और रहने वाले जहाँ के हो ये बताकर आपको जल और अक्षत ज़मीन पर छोड़ देना है। इसके बाद आपको एक पार्ट जो है सिद्ध कुंजिका स्तोत्र का करना है। और इसके बाद आपको मूल मंत्र का दो माला का, केवल दो माला का आपको सुबह शाम रेगुलर जप करना है नौ दिन तक। माला इसमें रुद्राक्ष की चलेगी। मंत्र जो है वीडियो में हम लिखित रूप में भी दे देंगे और बोलकर भी आपको बता देंगे। मंत्र क्या है, मंत्र सुन लो। ओम ह्रीम श्रीम क्रीम काली के दुम दुर्गाए नमः। इस मंत्र का आपको दो माला का सुबह शाम जाप करना है। इसके बाद आपको एक पार्ट दोबारा सिद्ध कुंजिका स्तोत्र का करना है। देखो, सिद्ध कुंजिका स्तोत्र का पाठ हम इसलिए बता रहे हैं क्योंकि सिद्ध कुंजिका जो है मंत्रों की चाबी है, ठीक है ना, आपके ऊपर है। अगर आपको सिद्ध कुंजिका स्तोत्र का पाठ नहीं करना है तो उसको स्किप कर सकते हो, उसको हटा सकते हो। सिद्ध कुंजिका स्तोत्र का पाठ नहीं करना तो कोई दिक्कत नहीं है, सिद्ध कुंजिका स्तोत्र का आप पाठ मत करना। लेकिन सिद्ध कुंजिका स्तोत्र जो है मंत्रों की चाबी है, उसी से ही सारे मंत्र जल्दी से जल्दी जागृत हो जाते हैं। जहां आपके मंत्र जपते जपते एक लाख सवा लाख की संख्या में सिद्ध होते हैं, वहीं अगर आप सिद्ध कुंजिका स्तोत्र का पाठ आगे पीछे करने लग जाओगे तो पचास हजार की संख्या में ही आपके मंत्र जागृत हो जाते हैं, जागृत अवस्था में आ जाते हैं। इसलिए हमने आपको सिद्ध कुंजिका स्तोत्र का एक एक पाठ बताया है। इसके बाद आपको माता रानी को भोग लगाना है। उपले की अंग्यारी कर लेना थोड़ी सी, उसके ऊपर पांच बतासे और दो लौंग, पांचों बतासों के ऊपर सिंदूर का तिलक लगा होना चाहिए और लौंग के ऊपर भी सिंदूर का तिलक लगा होना चाहिए। चाहे माता काली को भोग लगा रहे हैं, चाहे माता दुर्गा को भोग लगा रहे हैं। इस मंत्र को जो हमने वीडियो में आपको लिखित रूप में भी दिया है, बोलकर भी बताया है, इस मंत्र को पढ़ते हुए माता रानी को स्वाहा लगा देना एक बार पढ़ते हुए, और माता रानी को भोग अर्पण कर देना, माता रानी को भोग दे देना अंग्यारी के ऊपर।
सुबह शाम देना है ये आपको भोग, पाँच बतासे और दो लौंग का। बहुत ही सरल विधि है, इसके अतिरिक्त आपको और कुछ नहीं करना। हमने बहुत सारे व्यक्तियों को, बहुत सारे साधकों को ये विधि, इस विधि के साथ माता रानी के व्रत साधना करवाई है और सबको माता रानी का आशीर्वाद प्रदान हुआ है। जैसे साधक और तांत्रिक तपस्या करते हैं, तप करते हैं और भिन्न भिन्न प्रकार के भोग देते हैं, जायफल देते हैं, नारियल चुन्नी देते हैं, नींबू देते हैं, बकरे मुर्गे की बलि देते हैं। जैसी माता रानी का आशीर्वाद उनको प्राप्त होता है, वैसा ही आपको भी लौंग बतासे के ऊपर माता रानी का आशीर्वाद प्राप्त होगा। हमने ये विधि के साथ करवा के देख लिया है, करवा के देखा है साधकों से, तभी आपको बता रहे हैं। अंडा मीट शराब लहसुन प्याज का परहेज करना है। वैसे भी नवरात्रि चल रही है, आपका अंडा मीट शराब लहसुन प्याज का परहेज तो वैसे ही हो जाएगा, आपके घर में कोई भी नहीं खाएगा अगर आप सनातनी हो तो। लेकिन अगर आप सनातनी नहीं हो, व्रत कर रहे हो, माता रानी के किसी और धर्म के हो, तो आपको अंडा मीट शराब लहसुन प्याज का परहेज करना है। पूर्ण रूप से ब्रह्मचर्य में रहना है, मानसिक तौर पर भी और शारीरिक तौर पर भी। जमीन पर सोना है, बिछोना बिछाकर नौ दिन लगातार फलाहार कर सकते हो। अगर आप फलाहार नहीं लेना चाहते तो संध्या में छः बजे के बाद आप दो रोटी खा सकते हो। जहाँ पे आप चार रोटी खाते हो वहाँ पे आपको दो ही रोटी खानी है, मतलब आधे पेट भर के खाना खाना है आपको, पूरा पेट नहीं भरना, आधे पेट भर के खाना खाना है। और वो खाना भी आपको खुद ही बनाना पड़ेगा, तभी आप खा सकते हो, वरना आप फलाहार ही लेना। संकल्प के अंदर बता देना आप ये बात कि मैं रोटी खाऊंगी या फलाहार करूंगी। जो भी संकल्प के अंदर आप बताओगे, नौ दिन आपको वो ही खाना है। इसको करो और खुश रहो। माता रानी आपको इस विधि में, इस पूजा पाठ में, इस नवरात्रि सफलता का आशीर्वाद दे और आपके घर में खुशियाँ आए। मैं माता रानी से ऐसी प्रार्थना करूंगा। मिलते हैं अगली जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय महाकाली, जय महाकाली, जय महाकाली।